हेलो गाइस, तो वेलकम है सभी साथियों का आपके अपने परिवार फिजिक्स वाला में। मैं नितिन सागर एक बार फिर से आप सभी के सामने आ चुका हूं एक बहुत ही प्यारा मैथ्स का सेशन लेकर। जैसा कि आप सभी को पता है, हम मिलते हैं डेली रात में आठ बजे। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। राम राम भाई, राम राम सभी को, जितने भी साथी क्लास में जुड़े हैं सभी का वेलकम है। तो चलिए शुरू करें फिर क्लास को। <clears throat> चलिए दोस्तों, तो फिर स्टार्टिंग करते हैं आज के सेशन की। और ये मॉक टेस्ट बहुत ही प्यारा मॉक टेस्ट है, बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चंस यहां पर आपको देखने को मिलते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी साथी बढ़िया तरीके से आंसर देंगे। तो बताइए दोस्तों, पहला क्वेश्चन आ चुका है, बताएंगे क्या आंसर हो जाएगा। हम्म कीजिए सभी लोग, कीजिए फटाफट से। तो कह रहा है यहां पर ए और बी एक काम को 18 और 36 दिनों में कर सकते हैं। ए और बी एक काम को 18 और 36 दिनों में कर सकते हैं, एक साथ मिलकर काम शुरू करते हैं, तीन दिन बाद एक काम छोड़ देता है, रिमेनिंग काम को भी कितने समय में पूरा कर लेगा? बताइए जल्दी से, सभी साथी कीजिए, कितना आंसर होगा, फटाफट से आंसर देंगे सभी लोग, कीजिए। तो देखिए दोस्तों, यहां पर कह रहा है ए किसी काम को कर रहा है अट्ठारह दिन में और बी किसी काम को कर रहा है छत्तीस दिन में। टोटल काम आ गया छत्तीस, अट्ठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस एकम छत्तीस। ए की क्षमता आ गई दो और बी की एफिशिएंसी आ गई एक। या अगर अगर दोनों तीन दिन, कह रहा है वे एक साथ मिलकर काम शुरू करते हैं, तीन दिन बाद एक काम छोड़ रहा है, मतलब दोनों एक दिन में कितना काम करेंगे भाई? दोनों एक दिन में तीन काम करेंगे और तीन दिन में कितना काम करेंगे? नौ काम। नौ काम तीन दिन में दोनों ने कर लिया होगा। रिमेनिंग काम कितना बचा? ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन शेष काम कितना बचा? ट्वेंटी सेवन, जो कौन कर रहा है? बी कर रहा है। तो बी ट्वेंटी सेवन वर्क को कितने की क्षमता से? एक की क्षमता से करेगा, तो ट्वेंटी सेवन डेज में हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा सी, ट्वेंटी सेवन, बिल्कुल ट्वेंटी सेवन आंसर हो जाएगा। कोई बात नहीं, डेली आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो अपने आप चीजें अच्छी हो जाएंगी, ठीक है। राम राम जी, राम राम। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है, चाहे आपको मैथ्स आती हो ना आती हो, डेली ये क्लास आप लेंगे ना, बिल्कुल बेसिक से ही है, तो आपकी चीजें अपने आप इंप्रूव होनी स्टार्ट हो जाएंगी अगर आप डेली हमारे साथ जुड़कर अच्छे से चीजों को समझते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये बताइए। राधे राधे भाई, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का जो जो बच्चे क्लास में जुड़े हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, फटाफट से आंसर दीजिए, कितना आंसर हो जाएगा जल्दी से सभी साथी कीजिए। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। कह रहा है निम्नलिखित तालिका का ध्यानपूर्वक अध्ययन करके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है। चार कंपनी दे गई है, उनका टोटल प्रोडक्शन दिया गया है। ये वर्ष 19 से 22 तक किस कंपनी का औसत उत्पादन सबसे अधिक था, किस कंपनी का औसत उत्पादन सबसे अधिक था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको कुछ नहीं करना है, सारी ये चारों जो कंपनियां हैं 1 2 3 4, इनका औसत उत्पादन सबसे अधिक था। तो देखो औसत कैसे निकालते हैं, एवरेज कुल पदों का योग बटे कुल पदों की संख्या। तो यहां पर आपको एक बात देखनी है कि औसत नहीं निकालना आपको, जिनका सम, क्योंकि जाहिर सी बात है इनको जोड़ोगे, इनको जोड़ोगे, इनको जोड़ोगे, इनको जोड़ोगे, डिवाइड तो सब में 4 से करोगे, तो जिसका सम ज्यादा होगा, जिसका योग ज्यादा होगा, उसी का ही औसत भी ज्यादा होगा। कोई बात नहीं, वेलकम है भाई आपका सभी का, अली जी आपका भी स्वागत है, जितने भी साथी हैं सभी का वेलकम है। प्रसाद जी कोई दिक्कत नहीं, देर आए दुरुस्त है, अभी क्लास स्टार्ट ही हुई है, तो एवरेज निकालने की जरूरत नहीं है। पता चला आप इन सबको जोड़ के 4 से भाग दे रहे हो, इन सबको जोड़ के 4 से भाग दे रहे हो, इन सबको ऐड करके 4 से डिवाइड कर रहे हो, इन सबको ऐड करके 4 से डिवाइड कर रहे हो, जिसका सम सबसे ज्यादा, योग जिनमें सबसे ज्यादा होगा उसका ही औसत भी सबसे ज्यादा होगा, क्योंकि इक्वल 4 से ही सब में भाग दिया है। अब देखो कैसे करना है, तो थोड़ा सा अगर इन पर हल्की सी नजर मारो तो ये पैंसठ अट्ठासी चौरासी इकहत्तर है, छिहत्तर पिचासी पिचहत्तर चौरासी है, ठीक। तो और ये कितना है, चौसठ बहत्तर अड़सठ छिहत्तर। तो देखो ये कम है, ये भी कम है, ये भी कम है, ये भी कम है, तो इसको ऐड करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि सबसे ज्यादा वाला बताना है। तो यहां कंपेयर भी कर सकते हो आप। अब ये इक्वल है, ये कम हो गया, चलो ये भी कम हो गया, लेकिन यहां ज्यादा हो गया। अब यहां पर देखो बहुत कम है, यहां भी कम है, अगर ये ज्यादा भी हो गया थोड़ा बहुत तो इनसे कवर हो जाएगा, तो ये भी कम ही आएगा, इसको भी मत देखो। अब ये वाले दो बचे, यहां पर ये वाला ज्यादा है, इसमें ये ज्यादा है, इसमें ये ज्यादा है और इसमें ये ज्यादा है। तो मेरे भाई ये यहां पर कंपेयर करना मुश्किल हो रहा है क्योंकि दो इधर ज्यादा है, दो इधर। तो यहां पर एक काम कर सकते हैं हम लोग, इसमें ऐड कर लो, ऐड कर लो, तो ये आ गया आठ पांच तेरह और पांच अट्ठारह और आठ सात पंद्रह और आठ तेईस और सात तीस। इधर देख लेते हैं, छह और दस सोलह और चार बीस, हासिल लगा दो, सात दो नौ आठ सत्रह और सात चौबीस और आठ बत्तीस। तो सबसे ज्यादा बी ऑप्शन आंसर। थोड़ा सा ना इस तरीके से सोच लिया करो तो क्या आंसर आएगा, कंपनी दो का कुल उत्पादन। तो कंपनी दो, अब देखो कई बच्चे क्या करते हैं बी ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, जबकि कंपनी दो वाला कौन सा ऑप्शन है, डी, तो डी वाला ऑप्शन सही होगा, ना कि कंपनी चार। तो डी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर। सबसे कम वाला तो मुझे तीसरा वाला, अगर सबसे कम कह रहा है तो तीसरा वाला आंसर होता। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये बनाइए सारे बच्चे कीजिए, कितना आंसर हो जाएगा जल्दी से सारे बच्चे आंसर दीजिए, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोगों को आंसर देना है। बताइए, कीजिए भाई सभी लोग। प्रतिदिन छह घंटे काम करके पंद्रह व्यक्ति एक निश्चित काम को छब्बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। प्रतिदिन दस घंटे काम करके तेरह व्यक्ति उसी काम को कितने समय में पूरा कर लेंगे? मेरे भाई सिंपल सा क्वेश्चन है, जब भी क्वेश्चन इस तरीके का है, इतने आदमी इतने काम को इतने दिन में कर सकते हैं, तो इतने आदमी इतने काम को कितने दिन में करेंगे। हेलो भाई हेलो, तो M one D one H one upon W one बराबर M two D two H two upon W two, ये कॉन्सेप्ट लगाया करो, ठीक। आइए जरा, बस काम नीचे आदमी दिन घंटे ऊपर, आदमी दिन घंटे मैन डे आर ऊपर काम नीचे, जैसे छह घंटे पंद्रह व्यक्ति एक निश्चित काम को छब्बीस दिन में, एक काम को एक नीचे लिखो मत लिखो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो आदमी घंटे दिन ऊपर। तो क्या कह रहा है, प्रतिदिन दस घंटे काम करके तेरह व्यक्ति उसी एक काम को कितने दिन में कर लेंगे, उसी एक काम को कितने दिन में कर लेंगे। तो देखिए काम नीचे बाकी आदमी घंटे दिन ऊपर, तेरह दूनी छब्बीस और यहां पर यह आ गया आपका कितना, दो पंजे दस, पांच तिया पंद्रह, छह तिया अट्ठारह, तो कितना आ गया एटीन, एटीन डेज में, कितने दिन में, अट्ठारह दिन में। तो बी ऑप्शन सही है। सिंपल क्वेश्चन था, यहां पर बी मैं देखूं जरा, बहुत ही बढ़िया तरीके से आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल बी आंसर आप लोग सही दिए हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये आपकी स्क्रीन पर बनाइए, कीजिए भाई सभी लोग, बिल्कुल बी आंसर हो जाएगा, बिल्कुल आपका सही है। Good evening, good evening, welcome है सभी का जो जो बच्चे हमारे साथ में जुड़ रहे हैं क्लास में। चलिए बताइए दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कीजिए।
सभी लोग सेशन को अपने दोस्तों तक भी पहुंचा देंगे, जल्दी से शेयर करके आइए। कह रहा है टैक्सी शहर पी से शहर क्यू तक 60 की औसत चाल से जाती है। वापसी की यात्रा में ट्रैफिक के कारण टैक्सी की एवरेज स्पीड में 20 की कमी आ जाती है। पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल कितनी होगी? तो यहां पर 24, 15 भी दिया है आंसर। चलिए, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, 30 दे रहे हैं यहां पर। आप लोग देखो इसमें गलती क्या कर रहे हो। आपको पता है औसत चाल का formula two x y upon x plus y होता है, two x y upon x plus y, लेकिन एग्जामिनर ने गलती कराने के गलती कराने के लिए क्या कह दिया कि गई है 60 की चाल से, लेकिन आई है तो 20 की कमी हो रही है, यानी अब आपने 20 लिख दिया यहां पे। बेटा क्या होगा, टू एक्स वाई, 20 की कमी यानी वापस आई है 40 की चाल से। ये थोड़ा सा आपने गलती कर दी, आपने क्या किया 20 ही लिख दिया, गई है 60 की चाल से, आई है 20 की कमी हो जाती है मतलब 40 की चाल से, आप 20 लिख दे रहे हो यहां पर, यहीं पर गड़बड़ हो रही है। ठीक है, समझ में आ रही है बात? चलिए, तो ये हो गया 100, ये कितना हो गया 100, और 100 से दो जीरो कट गए, अरे 100 से दो जीरो कट गए, 48, 48 आंसर आएगा। समझ रहे हो बात? आप लोग कहां पर गलती कर रहे हो बेटा? टू एक्स वाई होता है, तुमने दो से गुणा नहीं की जो 24 आंसर दे रहे हो आप। ठीक है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये बनाइए जरा, कीजिए सभी साथी, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है आपके सामने ये, बताइए क्या आंसर हो जाएगा। सभी लोग ध्यान से देखिएगा सभी साथी, सिंपल सा क्वेश्चन है, बताइए। आठ हजार रुपए पर दस प्रतिशत की छमाही दर से छह वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा? ये भी क्वेश्चन यहां पर आंसर आप सभी ने जो दिया है, आपने क्या कर दिया, दस प्रतिशत की दर है और छह साल साठ, आपने सिंपल फॉर्मूला लगा दिया, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, यही कर दिया ना आपने, तभी तो आंसर आपका ये आ रहा है बी। आपने क्वेश्चन पढ़ा, क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन आपने पढ़ा बिल्कुल, तो यहां पर आंसर इसका बी नहीं होगा। दिल गलती कर बैठा है, ध्यान से देखो क्वेश्चन बिल्कुल। गीता आइए देखिए सभी साथी, मैंने आपको पहले भी बताया किस दर से ब्याज पूछ रहा है, छमाही दर से।
टेन परसेंट हाफरली, दस प्रतिशत की छमाही दर से ब्याज पूछा है। एक बात यहां पर आपको समझनी है, अर्धवार्षिक रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, हाफरली लेना है आपको। ऑलरेडी यहां पर दस प्रतिशत की छमाही दर दे रखी है, दर यहां पर चेंज करने की जरूरत नहीं है। अगर वर्ष में होती दर और छमाही दर से ब्याज पूछा होता, हाफरली ड्यू होता इंटरेस्ट और वर्ष दर होती वर्ष में, तब आधा करते। इसमें इसको ऐसी ही रहने देना है आपको। Rate of interest already ten percent half yearly दी है, आधा करने की जरूरत नहीं है, आधा करने की दर को जरूरत नहीं है। बस टाइम ड्यूरेशन जो दिया है वो छह वर्ष दिया है, तो छह वर्ष में कितनी छमाही हो जाती है, बारह। छह वर्ष में, एक वर्ष में कितनी हाफ अर्ली होती है, दो, तो छह वर्ष में कितनी हाफ अर्ली। जिस दर से ब्याज पूछा हो दर और समय को उसी में बदल लेते हैं। तो यहां पर आपको क्या करना था, बस वर्ष को छमाही में बदलना था, टाइम को हाफ अर्ली में बदलना था। अब लगाओ फॉर्मूला, साधारण ब्याज बराबर मूलधन principal into rate P R T upon hundred, P R T upon hundred, तो बारह टी छियानवे सौ आंसर आ जाएगा। ये डी ऑप्शन आंसर आएगा, डी। देखो कल कर ली गलती आपने, ऐसे ही करते हो आप लोग गलती। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा आपकी स्क्रीन पर, बनाइए, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। बताइए सभी लोग क्या आंसर होगा, सभी साथी कीजिए कितना आंसर होगा बताइए। बारह कैसे आया बेटा, छह वर्ष था, एक वर्ष में दो हाफ अर्ली होती है ना, एक वर्ष में दो छमाही, तो छह वर्ष में कितनी छमाही, बारह छमाही, ऐसे बारह आया था। ठीक, इसका आंसर सेवेंटी फोर आप दे रहे हैं, कुछ लोग ए कह रहे हैं एक सौ ग्यारह, कुछ लोग बी कह रहे हैं। चलिए आइए जरा ध्यान से देखिएगा सभी साथी, दो संख्याओं का प्रोडक्ट दे रखा है इतना, एचसीएफ इतना, बड़ी संख्या पूछ रहा है कितनी होगी। मेरे भाई यहां पर एक बात समझो, अगर संख्याओं का ratio A is to B है, एचसीएफ कितना है थर्टी सेवन है, तो संख्याएं क्या होंगी, नंबर्स क्या हो जाएंगे, थर्टी सेवन ए थर्टी सेवन बी। इस बात में किसी को कोई दिक्कत?
एचसीएफ दे रखा है 37, तो संख्या हो जाएंगी 37 ए 37 बी, तभी तो एचसीएफ ए आएगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो संख्याएं क्या हो जाएंगी 37 ए 37 बी। अब इनका प्रोडक्ट, इनका प्रोडक्ट दिया है कितना, इतना। सॉल्व कर लेते हैं, आइए जरा। सैंतीस एकम सैंतीस चार, सैंतीस एकम सैंतीस तीन, सैंतीस एकम सैंतीस और सैंतीस तिया एक सौ ग्यारह। ए बी बराबर आ गया कितना, तीन। ए बी क्या होता है, रेशियो होता है। तो ऐसी दो संख्याएं जिनकी गुणा करके तीन आए, एक अनुपात तीन, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई एक, बी की वैल्यू कितनी आ गई तीन। अब बड़ी संख्या कब आएगी, सैंतीस ए सैंतीस बी, सैंतीस बी, बड़ी संख्या कितनी आ जाएगी, एक संख्या तो हो जाएगी देखो सैंतीस ए, एक हो जाएगी सैंतीस, एक हो जाएगी सैंतीस बी, ए की वैल्यू एक, बी की वैल्यू तीन, एक सौ ग्यारह। ए ऑप्शन आंसर हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन था, जिन्होंने ए ऑप्शन बोला था उन सब का सही था, ए वालों का सही है, ठीक है, ए वालों का सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये कीजिए, ये तो आसान है, इसका तो आंसर भी रटा हुआ होगा कई को, आंसर भी रटा होगा इसका तो मुझे लगता है आपको। कीजिए सभी साथी, जल्दी से कीजिए, कितना आंसर आएगा। हम्म, ध्यान से देखिए। अच्छा welcome है भाई, चलिए आ गए हो तो अब अच्छे से पढ़ो। अब क्या आंसर दे रहे हो, डी या ए? पहले तो बाईस बटे सात, ग्यारह का मल्टीपल। पहली बात तो यहां पर मैं आपको बता देता हूं, अगर व्यास बयालीस है तो रेडियस इक्कीस है, और रेडियस इक्कीस है, रेडियस अगर इक्कीस है तो यहां पर गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो पचपन सौ चौवालीस होता है। ये तो पहली बात सीधा सीधा क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी आपको मैं बता देता हूं। ग्यारह का मल्टीपल चेक करना जरा, पांच चार नौ, पांच चार नौ, ग्यारह का मल्टीपल है। पांच पांच दस, आठ चार बारह, ये नहीं है। नौ छह पंद्रह, आठ सात पंद्रह, ये भी ग्यारह का मल्टीपल है। आठ आठ, ये भी ग्यारह का मल्टीपल है। तो आंसर या तो ए या सी या डी, इनमें से एक है, ठीक। चलो अभी कर ही लेते हैं क्योंकि तीन ऑप्शन है। पहली बात, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, टोटल सरफेस एरिया पूछा हो स्फीयर का या कर्व्ड सरफेस एरिया पूछा हो, दोनों ही सेम होते हैं, क्योंकि गोला तो पूरा ही वक्र, वक्र होता है, कर्व्ड होता है। Four pi R square, four pi R square, four pi R square. तो भाई यहां पर फोर पाई आर स्क्वायर. तो सात तीन इक्कीस, इकाई अंक देखें जरा, ये तो आंसर है ही नहीं क्योंकि ग्यारह का मल्टीपल नहीं है। तो चार दूनी आठ तिया चौबीस, चार एकम चार, तो यूनिट डिजिट चार इनमें से बाकी जो रिमेनिंग ऑप्शन है इनमें से इकाई का अंक चार केवल इस ऑप्शन का है। तो ये थोड़ा सा आप इस तरीके से, वरना इसको तो आप याद ही रख लो, कई बार ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, बनाइए और इस क्वेश्चन में आपको मैं निंजा टेक्निक भी बताऊंगा, कीजिए। देखिए दोस्तों, बहुत ही प्यारी मैं ट्रिक बता रहा हूं इस क्वेश्चन को करने की, आपको ध्यान से देखिएगा सभी लोग, ध्यान से देखिएगा सभी साथी। मेरे भाई इसमें क्वेश्चन में आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक सिंपल सी बात ध्यान रखनी है। इसका बेसिक मेथड भी बता देंगे, लेकिन पहले निंजा टेक्निक देख लो इस क्वेश्चन को करने की। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा, यहां पर देखना नौ का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, ठीक है, और यहां सेम वैल्यू होनी चाहिए, सेम है ना, यहां पर सेम वैल्यू होनी चाहिए, सेम वैल्यू यहां दोनों जगह सेम वैल्यू होनी चाहिए, तभी ये निंजा टेक्निक काम आएगी जो मैं बता रहा हूं। तो यहां सेम वैल्यू है और यहां नौ, ये नौ के कॉम्बिनेशन में ही लगेगा, यहां भी नौ, यहां भी नौ, यहां भी नौ। अब चाहे यहां दो एक एक बार नौ होता, चार चार बार नौ होता, नौ के कॉम्बिनेशन में ये वैल्यू कुछ भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस ये वाली वैल्यू नौ के कॉम्बिनेशन में होनी चाहिए और ये दोनों सेम होनी चाहिए। मेरे भाई इतनी बात समझ में आ गई आपके। आपको शॉर्ट ट्रिक क्या यूज करनी है, इस मल्टीप्लाई के बाद जितने नौ है उन्हें एज इट इज लिख दो, मल्टीप्लाई के बाद जितने नौ है उन्हें एज इट इज लिख दो, मल्टीप्लाई से पहले नौ वालों के बना दो जीरो, तीन नौ तीन जीरो बना दिए। इन दोनों का जो डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है मेरे भाई, इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे आप जरा, इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, 42। तो 42 को घटा दो, खत्म आंसर। 58, 58 ये तो नहीं है, चलो कर ही लेते हैं, यहां पर आ गया 98958, 98958। कैसी लगी ट्रिक, समझ में आया? एक बार दोबारा से समझो। मल्टीप्लाई के बाद जितने नौ हैं उन्हें ऐसे लिख दो, मल्टीप्लाई से जित, पहले जितने नौ हैं उनके जीरो बना दो। इन दोनों का डिफरेंस 42 है, 42 को घटा दो, आंसर। अब जरा मेरी बात को समझना, बी ऑप्शन आंसर होगा। अब मेरी बात को समझना, बेसिक तरीका, बेसिक तरीका क्या है, पहले आप इस पोर्शन को सॉल्व करोगे ना, इसकी इससे मल्टीप्लाई करोगे, इसे जोड़ोगे, बटे में ये निन्यानवे, इससे कट गया तो ये आंसर आएगा। बोलो हाँ सर। अब देखो निन्यानवे की इससे मल्टीप्लाई करोगे 999 से, तो निन्यानवे की 999 को आप एक हजार माइनस एक लिख सकते हो नहीं, 999 को बोलो हाँ या ना, तो निन्यानवे हजार माइनस निन्यानवे, तो ये कितना आ गया मेरे भाई, ये आ गया आपका निन्यानवे हजार माइनस निन्यानवे, या आप ऐसे भी देख सकते हो निन्यानवे हजार माइनस निन्यानवे प्लस सत्तावन, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, forty two minus forty two. तो ये जो माइनस फोर्टी टू किया है ना, वो इन दोनों का डिफरेंस ही है, है ना, तो माइनस फोर्टी टू, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आपका ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये 42 यही वाला घटाया है। तो इतना सब कुछ ना करना पड़े तो ये निंजा टेक्निक आपको सीखनी है। जरा इस निंजा टेक्निक से इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए कितना होगा, इस निंजा टेक्निक से इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए कितना होगा, बताइए सभी साथी, सभी लोग करो कितना आंसर होगा फटाफट से, जल्दी से। गुड इवनिंग, ट्रिक से ही करना है। देखिए जरा जबरदस्त। <clears throat> आओ देखो जरा मेरे भाई, मल्टीप्लाई के बाद जितने नौ हैं ऐसे ही लिख दो, मल्टीप्लाई से पहले वाले नौ इनको जीरो बना दो, एक का डिफरेंस है, इस एक को घटा दो, आंसर कितना आंसर हो जाएगा आपका? सी। क्लियर? कितना आंसर हो जाएगा? सी। समझ में आई बात? ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ। आपने देखो क्या गलती की है, अगला क्वेश्चन है आपके सामने ही है, ध्यान से देखिएगा सभी लोग। कीजिए दोस्तों, कहां पर गलती हुई पता चल गया? गोविंद राजा मेरे भाई, जैसे एक सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, ये ये क्वेश्चन है, ठीक करना जरा, बाकी लोग आंसर बताना इसका क्या आंसर होगा, फिर करते हैं उसको। हम्म बताइए, कीजिए सभी लोग, क्या आंसर होगा, सभी साथी कीजिए। हम्म मल्टीप्लाई के बाद जितने नौ ने ऐसे लिख दिया, मल्टीप्लाई से पहले ये वाले नौ के बना दिए जीरो, इन दोनों का डिफरेंस कितना है? एक का, एक को घटा दिया तो कितना आएगा आपका? निन्यानवे आठ सौ निन्यानवे। समझ में आ रही है बात? क्लियर है? ये जो डिफरेंस होता है इसको घटा देते हैं बाद में, ठीक बेटा। क्लास का टाइम डेली रात में आठ बजे, ठीक है। बाकी ये तो क्लास आपकी आठ बजे चली रही है, मैं आपको बता देता हूं सभी को, जो लोग हमारे साथ आज पहली बार जुड़े हैं उनको मैं बता देता हूं, ये क्लास आठ बजे तो रात में चलती है जो अभी चल रही है। एक क्लास होती है एक बजे दोपहर में, ये चैप्टर वाइज चल रही है, लेकिन ये चलती है आपकी एसएससी वाला यूट्यूब चैनल पर, एसएससी वाला यूट्यूब चैनल पर चैप्टर वाइज शुरू से बढ़िया क्लास है, इसको भी लिया करो। एक क्लास ग्यारह बजे भी होती है अपनी यूपी एग्जाम्स वाला यूट्यूब पर, ये प्रैक्टिस क्लास होती है सुबह, है ना, यूपी एग्जाम्स वाला। तो ये तीन क्लास चलती हैं अपनी, इन सबकी पीडीएफ और क्लासेस से पहले क्लास की इंफॉर्मेशन लिंक के साथ में इस टेलीग्राम चैनल पर मिलती है, है ना, maths by Nitin Sagar sir. ठीक है भाई, चलिए आइए दोस्तों, अब ध्यान से देखिए सभी लोग, ए और बी में छात्रों की संख्या का अनुपात पांच अनुपात आठ है। स्कूल ए और बी में छात्रों की संख्या भाई किस रेशियो में है संख्या? पांच अनुपात आठ के अनुपात में। स्कूल ए और बी में छात्रों की संख्या में ट्वेंटी परसेंट और फिफ्टीन परसेंट की इंक्रीमेंट हो जाता है, इंक्रीज हो जाती है। ये कितना बढ़ रहा है? बीस परसेंट। ये कितना बढ़ रहा है? पंद्रह परसेंट। तो जितना बढ़े ना सौ में जोड़कर उतना उसका परसेंटेज निकाल दिया करो। यहां पर ये बीस परसेंट बढ़ रहा है तो इसका एक सौ बीस परसेंट, ये पंद्रह परसेंट तो इसका एक सौ पंद्रह परसेंट। कम होगा तो सौ में माइनस करके उसका उतना परसेंट, जैसे बीस परसेंट कम होता तो पांच का अस्सी परसेंट करते, बढ़ेगा तो सौ में जोड़कर, ठीक है। तब अब यही करते रहोगे। चलो परसेंटेज से परसेंटेज गया और यहां पर आप काट पीट मचा दो। यहां पर पांच से गया चौबीस पंजे एक सौ बीस और पांच से तेईस पंजे एक सौ पंद्रह और कुछ कट रहा है, आठ तिया चौबीस, पांच तिया पंद्रह अनुपात तेईस, पंद्रह अनुपात तेईस। सी, सी ऑप्शन आंसर है, सी आएगा, बी नहीं सी आएगा, ठीक है। हाँ आ रहा है कमेंट तुम्हारा भी। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये बनाओ करो भाई, ध्यान से देखिए सभी साथी, ध्यान से देखिए। एक राजमार्ग पर दो स्थान ए और बी एक दूसरे से 60 किलोमीटर की दूरी पर है। दो स्थान ए और बी एक दूसरे से 60 किलोमीटर की दूरी पर है। कार, एक कार ए से दूसरी ओर बी, एक कार ए से और दूसरी ओर दूसरी कार बी से एक ही समय पर चलना शुरू, अच्छा एक इधर से चल रही है, एक इधर से चल रही है, तो वे छह घंटे बाद मिलती हैं। इसकी चाल एक्स, इसकी चाल वाई। अपोजिट डायरेक्शन केस में ये कह रहा है, ध्यान से सुनिए, सापेक्ष चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। दस, नहीं आई बात समझ में। अपोजिट डायरेक्शन में जब चलती हैं, अपोजिट डायरेक्शन में तो 60 की दूरी 6 घंटे में। अब आई तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी? अपोजिट डायरेक्शन में क्या करते हैं, सॉरी चालों का योग करते हैं। अपोजिट डायरेक्शन में क्या करते हैं, x plus y equal to sixty upon six यानी टेन। जब वो सेम डायरेक्शन में चलती हैं, यदि वे एक दूसरे की ओर, हाँ अच्छा पहले हम, यदि वे एक ही दिशा में चलती हैं तो छह घंटे में एक दूसरे से मिलती हैं। ओके ओके, तो पहले कह रहा था एक ही दिशा में, मान लिया एक कार ए से बी की तरफ चल रही है और दूसरी बी से इधर चल रही है, एक ही दिशा में चलती हैं तो दोस्तों छह घंटे में मिलती हैं, तो रिलेटिव स्पीड दस। जब वो विपरीत दिशा में चलती हैं तो डेढ़ घंटे में, तो डेढ़ घंटे में मिलती हैं, यानी ये हो जाएगा चालीस। पॉइंट हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे। सेम डायरेक्शन में चलती हैं तो साठ की दूरी छह घंटे में, अपोजिट डायरेक्शन में चलती हैं तो साठ की दूरी डेढ़ घंटे में। ये बताओ, ये बात सबकी समझ में आई? ये क्या किया है सर ने? क्योंकि सेम डायरेक्शन में चालों का अंतर लेते हैं, अपोजिट में चालों का योग करते हैं। X minus y, x plus y. जब आपको x की वैल्यू निकालनी हो इस केस में तो दोनों को जोड़कर आधा कर दिया करो मन में। ये बात कई बार बता रखी है। 25। अगर आपको y की वैल्यू निकालनी हो प्लस माइनस वाले टर्म की तो दोनों का डिफरेंस का आधा कर दिया करो, दोनों के अंतर का आधा, पंद्रह, पच्चीस पंद्रह, पच्चीस पंद्रह, डी ऑप्शन आंसर है। ये क्वेश्चन बहुत ही सरल था, मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत हुई होगी। ठीक है, ठीक है, क्लियर है सभी को? तो डी आंसर होगा। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपके सामने पुलिस चोर वाला, बनाइए, कीजिए सभी साथी, बताइए क्या आंसर होगा। एक पुलिसकर्मी एक चोर को दो सौ उनतीस, वो दो सौ उनचास मीटर की दूरी पर देखता है। एक पुलिस वाला एक थीफ को दो सौ 249 मीटर की दूरी पर देखता है। जब पुलिस वाला चोर का पीछा शुरू करता है तो चोर भागने लगता है। चोर की चाल दे रखी है चार मीटर पर सेकंड और पुलिस वाले की चाल है सात मीटर पर सेकंड। ठीक, पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर के द्वारा तय की गई दूरी। सिंपल क्वेश्चन है, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर आप इस क्वेश्चन में सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगा सकते हो। पहले आप ऐसे कर सकते हो कि कितने समय में पुलिस वाला चोर को पकड़ लेगा, कितने समय में पुलिस वाला, समय बराबर होता है दूरी बटे सापेक्ष चाल, सेम डायरेक्शन में डिफरेंस लेते हैं, दूरी बटे सापेक्ष चाल, तीन अट्ठे चौबीस, तीन तिया नौ, तिरासी सेकंड में पुलिस वाला चोर को पकड़ लेगा। अब एक बात बताओ, तिरासी सेकंड चोर चला है, तिरासी सेकंड पुलिस वाला, तो चोर ने कितनी दूरी तय की? चोर के द्वारा तय की गई दूरी, दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय, चार की चाल से तिरासी सेकंड में, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका चार तिया बारह, इकाई का अंक दो, केवल पहला ऑप्शन है जिसका इकाई का अंक दो है, तो 332 मीटर आंसर। सिंपल क्वेश्चन है, ठीक, 332 होगा, ठीक है, 332 होगा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। पुलिस ने कितनी दूरी तय की, तो इसकी गुणा इससे कर देते सात से, क्योंकि पुलिस भी उतना ही चली है जितना चोर चला है, तिरासी सेकंड। चलिए कीजिए सभी साथी, फटाफट से आंसर दीजिए अगले क्वेश्चन का, कितना आंसर हो जाएगा बताइए। सभी साथी आंसर देंगे, कितना आंसर हो जाएगा जल्दी से। कह रहा है 18 प्रतिशत की हानि के स्थान पर 12 प्रतिशत की हानि पर एक वस्तु बेचने पर वस्तु 120 रुपए अधिक में बिकती है, इसका कॉस्ट प्राइस क्या होगा? एक बार और बता दो सर पीछे वाला क्वेश्चन। देखिए मेरे भाई, पीछे वाले क्वेश्चन में क्या था? अरे दो सौ उनचास मीटर की डिस्टेंस इन दोनों के बीच में, ठीक। आप सभी को पता है कि ये कह रहा है पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी चलेगा, ठीक। तो यहाँ पर कितने समय में पुलिस वाला चोर को पकड़ लेगा, समय बराबर दूरी बटे रिलेटिव स्पीड, सेम डायरेक्शन में भाग रहे होंगे, एक के पीछे एक, तो इसलिए सेम डायरेक्शन में चालों का अंतर। तिरासी सेकंड में पुलिस वाला चोर को पकड़ लेगा। चोर ने कितनी दूरी तय की? दूरी बराबर चाल गुणा समय। चोर की चाल ये है, चोर भी इतना ही चला है ना जितना समय में पुलिस वाला चोर को पकड़ा है, चोर भी तो उतने ही समय, तो चार गुणा ये, तो ये सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये ध्यान से देखिएगा सभी साथी, जो भी नए स्टूडेंट जुड़े हैं सभी का welcome है भाई क्लास में। अगला कह रहा है अट्ठारह प्रतिशत के लॉस के स्थान पर बारह प्रतिशत के लॉस पर एक वस्तु बेचने पर, पहले अट्ठारह प्रतिशत के लॉस पर बिक रही थी, अब बारह प्रतिशत के लॉस पर बिक रही है। तो जब सेम हो ना, यहां भी लॉस यहां भी लॉस, तो इन परसेंटेज वैल्यू को ऐड कर लिया करो। अगर यहां भी प्रॉफिट होता है यहां भी प्रॉफिट, तब भी ऐड करते। अगर ये अलग अपोजिट होता है, यहां प्रॉफिट यहां लॉस, यहां लॉस यहां प्रॉफिट, तो अंतर लेते हैं। सॉरी, यहां पर आपका लॉस है, यहां भी लॉस है, तो आप क्या लो, डिफरेंस लो। सेम हो तो डिफरेंस, अलग अलग अपोजिट हो तो क्या करेंगे, सम करेंगे। तो अभी डिफरेंस लेंगे, मैं रीजन भी बताऊंगा क्यों डिफरेंस लेंगे, क्यों डिफरेंस लेंगे मैं रीजन भी बताऊंगा। तो इन परसेंटेज वैल्यू का डिफरेंस आ रहा है सिक्स परसेंट, सिक्स परसेंट बराबर एक सौ बीस। क्यों डिफरेंस लेते हैं बताऊंगा। यहां लाभ होता यहां लाभ होता तब भी डिफरेंस लेते, लेकिन यहां पर अगर हानि है, यहां लाभ है, यहां लाभ यहां हानि, तो अपोजिट के केस में सम करते हैं, सेम के केस में डिफरेंस। एक परसेंट बराबर कितना हो जाएगा बीस, और सीपी कितना होता है मेरे भाई सौ परसेंट, सौ परसेंट बराबर दो हजार, खत्म। दो हजार इस क्वेश्चन का आंसर है। अब जरा मेरी बात को समझिए, मेरी बात को समझिए, इसमें पेन भी नहीं चलाना था, डायरेक्ट इनका अंतर ले लो, छह परसेंट बराबर एक सौ बीस, तो एक परसेंट बराबर बीस, एक सौ बीस बटे छह बीस, और सौ परसेंट बराबर बीस गुणा सौ दो हजार। बिना पेन चलाए आंसर आ सकता था, लेकिन अभी समझा रहा हूं तो। अच्छा ये बात यहां पर ये डिफरेंस क्यों लिया है इसको समझ लो आप लोग। देखो सीपी कितना होता है, सौ परसेंट होता है। कॉस्ट प्राइस, लागत मूल्य, क्रय मूल्य, जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाए वो कितना होता है, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट होता है। कोई चीज अट्ठारह प्रतिशत के लॉस पर बिकी है तो सौ की चीज अट्ठारह परसेंट के लॉस पर बिकेगी तो उसकी वैल्यू घटकर कितनी रह जाएगी, एटी टू परसेंट। बोलो हाँ सर। अब कोई चीज अगर अट्ठारह प्रतिशत के लॉस की जगह बारह परसेंट लॉस पर बिकेगी तो सौ की चीज बारह परसेंट लॉस पर बिकेगी तो उसकी वैल्यू कितनी रह जाएगी, घटकर अट्ठासी परसेंट। तो बयासी से अठासी इन दोनों का अंतर दे रखा है, इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा मेरे भाई, सिक्स परसेंट। तो इसीलिए अब आपको इतना सब कुछ नहीं करना, ये ध्यान रखना है, यहां लॉस यहां लॉस तो भी डिफरेंस, यहां प्रॉफिट यहां प्रॉफिट तो भी डिफरेंस, बस प्रॉफिट लॉस के केस में सम करते हैं। तो सिक्स परसेंट की वैल्यू एक सौ बीस, तो ये वाला यहां पर एक परसेंट बराबर भी सौ परसेंट बराबर दो हजार। इतना नहीं करना है, जो मैंने पहले बात बताई उस पर फोकस करना है। अगला क्वेश्चन कीजिए।
कीजिए भाई अगला क्वेश्चन। तुम लोग आपस में बातें बहुत करते हो, हैं, पढ़ोगे कम बातें बहुत करोगे। गुड इवनिंग, हेलो, जो भी साथी हमारे साथ में जुड़े हैं सभी लोग टाइम पर जुड़ा करो भाई। चैप्टर वाइज बेटा एक बजे क्लास चल रही है ऑलरेडी, चैप्टर वाइज पढ़ना हो तो एक बजे पढ़ा करो, है ना, आते ही नहीं हो तुम लोग। एसएससी वाला यूट्यूब चैनल पर एक बजे चल तो रही है। अच्छा कोई बात नहीं, कोई नहीं, है ना। आओ जरा, रमन ने एक लाख रुपए में एक वस्तु खरीदी, उसे मोहित को एक लाख बीस हजार में बेच दिया। मोहित ने फिर वही वस्तु रश्मि को एक लाख रुपए में बेची। मोहित को कितने का लॉस हुआ? देखो मोहित ने कितने में खरीदी थी, एक लाख बीस हजार में, और मोहित ने उसे सेल कर दिया एक लाख में, एक लाख में। तो भाई हजार से हजार तो कट गया, ऐसे हजार से हजार तो कट गया, और काट लो एक जीरो, और रेशियो ले लो छह पांच, छह का माल पांच में बेचा तो एक का लॉस हो गया छह पर, क्योंकि लॉस हो या प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, कितने का लॉस हुआ बटे सीपी गुणा सौ, तो एक बटा छह कितना होता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, सिंपल क्वेश्चन था, पेन भी नहीं चलाना था इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं और बहुत ही प्यारा एक क्वेश्चन और आपके सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बनाइएगा जरा सारे बच्चे, कीजिए भाई सभी साथी कीजिए, क्या आंसर होगा बताइए, सभी लोग आंसर दीजिए, कितना आंसर हो जाएगा। चीनी के मूल्य में 12% की कमी होने के कारण अक्षत 1200 रुपए में 7 किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकता है। चीनी का वास्तविक मूल्य ज्ञात करना है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मूल जो उसका ओरिजिनल प्राइस है वो बताना है, और ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं। गोविंद राजा आप कॉलिंग नंबर पर कॉल कर लेना, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वो बता पाएंगे आपको इस बारे में, ठीक है। चलिए आंसर सबसे पहले कौन देता है, आ जाओ जरा ध्यान से देखो, ध्यान से देखो सभी साथी। 28.25 आंसर आप दे रहे हैं। क्या पूछ रहा है, वास्तविक मूल्य, ओरिजिनल। देखो अगर ओरिजिनल प्राइस पूछा हो वास्तविक या इसका मतलब पुराना वाला पूछ रहा है, पुराना वाला, ओल्ड वाला, ओल्ड प्राइस, तो एक्स परसेंट गुणा कीमत बटे मात्रा गुणा hundred plus minus X percent, ये सिंपल सा फॉर्मूला लगा दिया करो। अगर नया पूछा होता, नया, तो नीचे सिर्फ सेम फॉर्मूला रहता, नीचे सिर्फ हंड्रेड आता। नया पूछा होता, पुराना पूछा है तो यहां पुराने में हंड्रेड प्लस माइनस एक्स, वास्तविक मतलब जो पुराना वाला था वो पूछ रहा है। तो कितने की कमी हुई है? बारह परसेंट की। कीमत बारह सौ रुपए में, कितनी मात्रा? सात किलोग्राम अधिक खरीद, कमी हुई है बारह परसेंट की, बारह की कमी हुई है तो नीचे सौ माइनस बारह अट्ठासी। अगर बारह की वृद्धि होती तो नीचे सौ प्लस करते, कमी हुई है तो माइनस करेंगे। ठीक, चलिए सॉल्व कर लेते हैं इसको। <clears throat> तो यहां पर चार से काट लो, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, दो से काट लो और ये आ जाएगा अट्ठारह सौ बटे सतहत्तर। सॉल्व ही करना पड़ेगा अट्ठारह सौ, क्योंकि लगभग में है तो और कोई चारा नहीं है इसमें, करना ही पड़ेगा। दो बार सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, छः दो जीरो, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, तीन बार सात तिया इक्कीस, सात तिया इक्कीस और दो तेईस। तो दोस्तों यहाँ पर तेईस से कौन सा ऑप्शन स्टार्ट हो रहा है? ट्वेंटी थ्री से। तो कौन सा ऑप्शन ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट हो रहा है वही आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये छब्बीस, ये पच्चीस, ये अट्ठाईस, तो ट्वेंटी थ्री से कौन सा ऑप्शन? बेटा डी आंसर आएगा। हम्म, डी आंसर आएगा, डी आंसर आएगा। सही है। सुबह लगाते हैं पोल, शाम वाली क्लास में थोड़ा सा पोल नहीं लग पाता है इसलिए नहीं लगाते। सुबह की दोनों क्लासेस में पोल लगता है, चाहे वो ग्यारह वाली हो चाहे वो एक वाली हो, ठीक है। तो डी आंसर आएगा। प्रिंस रेशियो मेथड से भी हो सकता है, ये रेशियो मेथड से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, देखो, लेकिन वो और ये आसान है, ये फॉर्मूला बेस्ड मेथड, मेथड आसान है, रेशियो मेथड से भी हो जाएगा करने को, तो कर लो। तो इसमें डिजिट वैल्यू ऐसी थी ना जो कट नहीं रही थी, इसलिए देखो बारह परसेंट, चार परसेंट का तीन गुना तीन बटे पच्चीस, बारह परसेंट कितना होता है तीन बटे पच्चीस, ठीक, फ्रैक्शन से भी कर सकते हो। बारह परसेंट की कमी, तो पहले कितना था कीमत, चीनी का मूल्य कितना था पहले पच्चीस, अब तीन की कमी हो रही है, बाद में कितना हो रहा है बाईस।
है ना, बाईस। तो ये क्या है, यहां पर ये मूल्य, ये किसका रे, रेशियो है, ये मूल्य का रेशियो है। तो अगर खपत की बात करें तो खपत इसका इन्वर्स होगी, पहले खपत थी बाईस, अब खपत है पच्चीस, ठीक है। खपत में कितने की वृद्धि हो रही है, तीन यूनिट की। तीन यूनिट की वैल्यू सात किलोग्राम दे रखी है, तीन यूनिट की वैल्यू सात किलोग्राम। हमें कौन सा बताना है, पहले वाला। तो पहले वाली खपत, तो पहले तीन भाग बराबर सात, तो पहले बाईस भाग खरीद पाता था, बाईस यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सात बटे तीन गुणा बाईस, ठीक है, एक सौ चौवन बटे तीन। तो ये पहले की खपत आ गई। तो अब एक बात बताओ, बारह सौ रुपए में अगर पहले एक सौ चौवन बटे तीन किलोग्राम खरीद पाता था तो कीमत कितनी हो जाएगी, तीन ऊपर, तो ये आ जाएगा छत्तीस सौ बटे एक सौ चौवन। मेरे भाई बात वही रहेगी, आंसर इससे भी उतने ही टाइम में आएगा। तो पहले की खपत आ गई बारह सौ रुपए में, अगर पहले इतने किलोग्राम खरीद पाता था तो रेट कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा। तो कर सकते हो रेशियो मेथड से भी। नया पूछता तो 25 यूनिट की वैल्यू निकालकर 1200 को उससे डिवाइड करते, तो नया पूछता तो ऐसे करते। चलिए अगला क्वेश्चन है मेरे भाई, करो जरा सभी साथी, आंसर कितना आएगा बताइए, सभी साथी बताइए कितना आंसर होगा। ठीक है, तो रेशियो फॉर्मूला बेस्ड मेथड ज्यादा आसान लगता है मुझे इस क्वेश्चन में। हम्म आइए, वो डिजिट ऐसी थी ना जिससे वो कैलकुलेट कैलकुलेशन टफ हो रही थी, बाकी उसमें कुछ है नहीं क्वेश्चन में। संदीप एक दुकान तक 500 मीटर की दूरी 175 सेकंड में तय करता है, फिर वह एक दूसरी दुकान तक 400 मीटर की दूरी 125 सेकंड में तय करता है। औसत चाल क्या होगी? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। नमस्कार भाई, नमस्कार। कीजिए सभी साथी, कितना आंसर होगा बताइए। बहुत ही सरल क्वेश्चन है, कीजिए। देखो औसत चाल, एवरेज स्पीड, कुल दूरी बटे कुल समय, total distance upon total time, यही तो होता है औसत चाल। औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है? कुल दूरी कुल कितने समय में तय की गई है। तो पहले 500 मीटर की दूरी तय की गई 175 सेकंड में, फिर बाद में 400 मीटर की दूरी तय की गई 125 सेकंड में। तो ये नीचे तो 300 आ गया मेरे भाई, ऊपर 900, तो 3 मीटर पर सेकंड औसत चाल। सरल ही क्वेश्चन था ये भी, 3 मीटर पर सेकंड हो गई औसत चाल। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं यहां पर, मैंने आपको कल एक क्वेश्चन दिया था, प्रथम पचास प्रथम चालीस पूर्ण संख्याओं का सम, पूर्ण संख्याओं का योग। ये क्वेश्चन मैंने कल आपको होमवर्क में दिया था कल। पूर्ण संख्याएं होल नंबर, होल नंबर कहां से स्टार्ट होते हैं एक बार कमेंट करके बताओ तुम लोग मुझे। होल नंबर कहां से स्टार्ट होते हैं कमेंट करके बताओ जरा। थैंक यू सो मच भाई, आप डेली जुड़ा कीजिए। मैंने अभी आपको क्लासेस का टाइम तो बता ही दिया। क्लासेस की जो पीडीएफ है और क्लासेस का लिंक है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलता है। अभी पीडीएफ भेज दूंगा यहाँ पे, तो आप इस पर भी ज्वाइन करके रखिए, टेलीग्राम पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल, तो मैंने आपको बताया रखा है होल इज गोल, यानी पूर्ण संख्याएं कहाँ से स्टार्ट होती हैं, जीरो से। बहुत बढ़िया, होल इज गोल। तो पूर्ण संख्या कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से मेरे भाई, ठीक है। तो पूर्ण संख्या कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से। तो पहली चालीस पूर्ण संख्याएं कहाँ से कहाँ तक होंगी, पहली चालीस पूर्ण संख्याएं कहाँ से कहाँ तक होंगी मेरे भाई, पहली चालीस पूर्ण संख्याएं होंगी ये जीरो से थर्टी नाइन तक, ठीक है। अच्छा उत्कर्ष, ठीक है, क्लियर। जीरो से थर्टी नाइन तक ये पहली चालीस पूर्ण संख्याएं होंगी। तो इनका सम भैया अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन बननी है, समांतर श्रेणी बननी है, तो समांतर श्रेणी के पदों का योग क्या होता है, पहला पद प्लस अंतिम पद बटे दो गुणा पदों की संख्या। First term plus last term upon two multiply number of terms. Arithmetical progression के नंबर ऑफ टर्म्स का सम ऑफ टर्म्स का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो यहां पर फर्स्ट टर्म कितना है, पहला पद जीरो, अंतिम पद उनतालीस। जब भी पदों में समान अंतर हो ना तो योग के लिए ये फॉर्मूला लगा दिया करो, बटे दो नंबर ऑफ टर्म्स चालीस पद है ना, ये पद कितने हैं, चालीस, कितने टर्म्स हैं, चालीस। तो बेटा उनतालीस दूनी अठहत्तर, सात सौ अस्सी आंसर, सेवन एट्टी आएगा आंसर। किसी ने आंसर दिया? अरे शैतान जीरो आंसर दे रहा है। बर्फी बेटा तुम्हारी बर्फी निकल जाएगी, समझ में आई बेटा। N N plus one by two, Hoshiyar Singh, N N plus one by two first N natural numbers का सम होता है, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग। Hoshiyar Singh, N N plus one by two first N natural numbers के सम का फॉर्मूला होता है, जब एक से कोई सीरीज स्टार्ट हो एन पदों तक।
ठीक, वैसे इसमें भी आप लगा सकते हो, इसमें आप उनतालीस तक की संख्याओं का योग निकाल दो, आंसर वही आएगा इस फॉर्मूले से। चलो तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं मेरे भाई। एक होमवर्क में क्वेश्चन आज ये दे रहा हूं, सिंपल सा क्वेश्चन है, करके देखना। और एक क्वेश्चन मैं ये दे रहा हूं, इस क्वेश्चन का आंसर भी देना, बीस तीस चालीस डॉट सौ, इन सब का सम बताना है कमेंट में, बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ। चलिए इतना ही रखते हैं आज के सेशन को, मुलाकात होगी अब कल, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। और सभी लोग सेशन को लाइक शेयर अपने दोस्तों के साथ भी कर दिया करें। Thank you.